हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम नवपाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे, Neolithic Age के, जिसको Neolithic Age भी बोलते हैं। तो कब कभी कभी शब्दावली पूछ लेते हैं कि Neolithic Age किसको बोलते हैं, तो नवपाषाण काल को बोलते हैं। इसका जो समय पीरियड था वो 8000 से 6000 वर्ष पूर्व यानी ईसा पूर्व माना जाता है, यानी डिसाइड किया है। न्यूलिथिक शब्द जो है वो सर जॉन लुबाक ने 1865 में दिया था। और जो आधारभूत तत्व हैं इसके, खाद्य उत्पादन तथा पशुओं को पालने, पालतू बनाए जाने की जानकारी का विकास करना। चूँकि पाल, पशुओं को पालतू बनाए जाना हमने मध्य पाषाण काल में भी देखा था, तो वो जो उसके साक्ष्य मिले हैं वो मध्य पाषाण काल के एकदम एंड, जब मध्य पाषाण काल ख़त्म होता है तो एक जगह से उसको जो साक्ष्य हैं वो मिलते हैं। चूँकि पहले लोग जो थे आदि मानव, वो जानवरों का शिकार किया करते थे तो उनको भागना दौड़ना पड़ता था, लेकिन अब उन्होंने भोजन की व्यवस्था करने के लिए उन्होंने क्या किया, पशुओं को पालना शुरू कर दिया। तो जब उनको भोजन की आवश्यकता होगी तो वो तब उनको मारकर वहाँ पर खा सकते थे। तो इस प्रकार से उनको भाग दौड़ करने की जो थी वो अब कमी आ गई, मतलब भाग कर शिकार नहीं करना पड़ेगा। तो पालतू बनाए जाने का यही उद्देश्य रहा होगा। आगे देखते हैं इसकी जो नवपाषाण काल की महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। तो कृषि का यहाँ पर आरंभ होता है, यानी कि कृषि की शुरुआत यहाँ पर दिखाई देती है। पशुपालन का विकास होता है, यानी कि पशुपालन अच्छे स्तर पर, यानी कि काफ़ी उसका डेवलप हुआ। पत्थर के औजारों को घर्षित और पालिशदार उपकरणों का निर्माण किया गया। ग्राम समुदाय का आरंभ है, चूँकि यहाँ पर बड़ी मात्रा में ग्राम समुदाय के साक्ष्य नहीं मिलते तो ऐसा माना जाता है कि लोग एक समुदाय या फिर एक कबीले में रहकर ग्राम समुदाय का यहाँ पर आरंभ होता हमें नवपाषाण में दिखाई देता है। विकास नहीं हुआ यहाँ पर, सिर्फ आरंभ होने के जो प्रमाण है वो हमें देखने को मिलते हैं। आगे देखते हैं विद्वानों का जो मत था कि किस प्रकार से कृषि का जो विकास है या फिर कृषि पर मनुष्य आदि मानव कैसे निर्भर रहा। तो यहाँ पर कई विद्वानों के मत हैं, तो हम देखते हैं कि किस प्रकार से ये विद्वानों ने अपने अपने मत प्रस्तुत किए। तो सबसे पहले आता है we garden child ने 1952 में अपना मत दिया। इन्होंने मानना, इनका मानना था कि प्लेस्टो, प्लेस्टोसीन काल के अंत में होने वाले पर्यावरण बदलाव ने खाद्य उत्पादन के लिए संभावनाएं खड़ी कर दी। आगे उन्होंने तर्क दिया कि लगभग दस हजार साल पहले पश्चिम एशिया के विभिन्न भागों में शुष्क मौसम का प्रादुर्भाव होने लगा, क्योंकि गर्मी में होने वाली बरसात अब उत्तर की दिशा में होने लगी। जलवायु की शुष्कता ने मनुष्य वनस्पति, जंतुओं को उपलब्ध जल स्रोतों के इर्द गिर्द एक साथ रहने के लिए मजबूर कर दिया। तो इस प्रकार से उनका मानना था कि पर्यावरण के बदलाव के कारण ही उन्होंने खाद्य उत्पादन की जो की ओर अग्रसर हुए तो ये पर्यावरण के बदलाव होने का कारण ही था, उन्होंने ऐसा माना है। आगे रॉबर्ट जे ब्रेड ब्रेडवुड ने अपना जो उनका जो तर्क था वो 1960 में दिया। केवल पर्यावरणीय परिवर्तन को कृषि के उद्भव का आधार नहीं माना जा सकता। यानी कि इन्होंने जो पहले के विचार, विचारक थे या फिर विद्वान थे चाइल्ड, उन्होंने इनका खंडन किया। ब्रेडवुड का मानना था कि जंतुओं और वनस्पतियों का सबसे पहले कुछ विशेष नाभिक केंद्रों या केंद्रों न्यूक्लियर जोन में मानवीय नियंत्रण में लाने का प्रयास किया गया। पालतूकरण उस नैसर्गिक प्रक्रिया की उपज थी जो मानव के अनुभव और अपने पर्यावरण से बेहतर परिचित हो जाने के कारण उत्पन्न हुई थी। तो ये उनका मानना था। अब आगे आते हैं इनका खंडन करते हुए ल्यूविस आर बिनफोर्ड। इनका मानना है, इन्होंने अपना विचार 1968 में प्रस्तुत किया था। इनका मानना है कि कृषि के उद्भव के पीछे जनसंख्या पर पकड़ वाले बाहरी दबाव के कारण कारकों को रेखांकित किया। इनके अनुसार प्लेस्टोसीन काल के अंत में समुद्र तल में वृद्धि के कारण तटीय क्षेत्र में आबादी भीतरी भागों में बसी, बसने लगी, जिसके फलस्वरूप भीतरी क्षेत्र का मनुष्य भोजन संतुलन प्रभावित हो, होने लगा और अतिरिक्त खाद्यान्न की आवश्यकता ने उन्हें नई रणनीतियों को तलाशने के लिए बाध्य किया। यानी कि समुद्र तल के किनारे पहले रहते थे, जब उनका स्तर बढ़ गया तो वो अंदर की ओर गए, उन्होंने फिर अपने भोजन को संतुलन बनाने के लिए वो कृषि को अपनाते हैं, ऐसा उनका मानना था। अब आगे जो है केंट फ्लेनरी, इनका मानना है कि इन्होंने अपना जो विचार है वो 1969 में दिया। इन्होंने कहा कि इन उन घटनाओं को चिन्हित करने के बजाय वैसी प्रतिक्रियाओं को समझाने का प्रयास किया जिससे आखेट और संग्रहण के स्थान पर कृषि और पशुपालन की शुरुआत हुई होगी। उनका मानना है कि मकई के पौधों, उन्होंने एग्जाम्पल दिया मकई के पौधे कि जब मकई को प्राकृतिक परिवेश से हटाकर कृत्रिम परिवेश में उगाया जाने लगा, तब मकई के पौधों का आकार बड़ा और दानों का भी इसी अनुभव के आधार पर मनुष्य मतलब मकई के जो पहले साधारण रूप से प्राकृतिक रूप से मकई होता था, लेकिन मनुष्य ने क्या किया कि उन मकई के पौधों को लेकर कहीं और भाग पर उगाया, तो उससे क्या हुआ, जो मकई के दाने हैं वो बड़ी मात्रा में या फिर बड़े आकार में उनका होने लगा, मतलब उनके दाने काफ़ी बड़ी मात्रा में होने लगे। तो उन्होंने इसी अनुभव किया, तो ऐसे ही कृषि का आरंभ होता हमें नजर आता है। इन सभी अध्ययनों से यह स्पष्ट हो चला है कि कृषि और पशुपालन का विकास पर्यावरण परिवर्तनों के परिप्रेक्ष्य में हुआ है। यानी कि पर्यावरण जैसे जैसे परिवर्तित होता गया, मनुष्य पर्यावरण के जो परिवर्तन है उसी के अनुरूप ढलता गया और उन्होंने पशुपालन और कृषि वगैरह सारे कार्य करने आरंभ कर दिए थे। अब देखते हैं भारत में नवपाषाणकालीन संस्कृति के जो अवशेष मिले हैं उनके आधार पर इसे छह भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहले है उत्तरी भाग विंध्य क्षेत्र, दक्षिणी भाग है मध्य गंगा घाटी, मध्य पूर्वी क्षेत्र और पूर्वोत्तर भारत। अगला देखते हैं, यहाँ पर दिया गया है कि मानव सभ्यता के इतिहास में कृषि के प्रारंभ को एक क्रांति के रूप में देखा गया है, यानी कि नवपाषाण काल एक क्रांति का एज माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर कृषि का आरंभ होता दिखाई देता है। Will Durant के शब्दों में समस्त मानव इतिहास एक प्रकार से दो क्रांतियों पर आधारित है। पहला तो नवपाषाण काल में आखेट से वो कृषि की ओर जाता है। आगे है आधुनिक कृषि से वो उद्योग की तरफ जाता है, यानी कि आधुनिक युग में कृषि से वो उद्योग की तरफ बढ़ा। तो इस प्रकार से दो क्रांतियों को आधार बनाया किसने, Will Durant ने। तो हमें ये भी याद रखना है। आगे देखते हैं नवपाषाणकालीन प्रमुख स्थल देखते हैं, मैप के माध्यम से देखेंगे ताकि हमें याद भी रहेगा कि मैप में कौन सी जगह कहाँ पर है। तो सबसे पहले आते हैं उत्तरी भाग में, देखते हैं बुर्ज होम है और गुफकराल है। यहाँ पर गर्तावास यानी कि गड्ढों में लोग रहते थे और साथ ही बुर्ज होम से कुत्ते के साक्ष्य भी मिले हैं, यानी कि मालिक के साथ कुत्ते को भी दफनाया जाता था। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछी जाती हैं। मेहरगढ़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से जो कृषि के सबसे प्राचीनतम साक्ष्य हैं वो यहीं से हमें प्राप्त होते हैं। अगला है पंचो, पंचो महागड़ा और कोल्डी हवा, ये जो है उत्तर प्रदेश के हैं। आगे है चिरान बिहार, बिहार में है और देओजली हेडिंग जो है वो मेघालय, मेघालय में है।
इसी के पास वीरोडी बिहार में, कुचई जो है वो उड़ीसा में है और जो कुंझन है ये मध्य प्रदेश में आता है। आगे अब दक्षिण भाग के देखते हैं तो कर्नाटक में बहुत सारे हैं जो हमें सिर्फ नाम याद रखने हैं। टी नरसिंहपुर, मास्की, ब्रह्मगिरी, संगनकल्लू, हल्लूल, कोडेकल, पिकलीहल और तेक्कलकोट। अब आंध्र प्रदेश के हैं नागार्जुन कोंड, उतनूर, फुलवाय, सिंगनपल्ली। और हमें राख के टीले भी मिलते हैं उतनूर, कुपगन और कुड कुडकल से। और जो तमिलनाडु है, तमिलनाडु से मिलते हैं पथेमपल्ली। अब इन सभी का हम विस्तार पूर्वक से देखेंगे कि किन किन जगहों पर क्या क्या चीज़ें मिली हैं। तो आगे देखते हैं, सबसे पहले है मेहरगढ़। तो मेहरगढ़ काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है और इम्पोर्टेंट है। भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम नवपाषाण काल बस्ती यहीं से प्राप्त होती है। तो मैंने पिछले में बताया था कि प्राचीनतम साक्ष्य कृषि के मिलते तो वो नहीं है, बस्ती के जो प्राचीनतम साक्ष्य हैं वो यहाँ से मिलते हैं। पाकिस्तान में बलूचिस्तान प्रांत में स्थित है। यहाँ से कच्चे मकान, पत्थर के कटोरे, सान पत्थर और पालतू जानवरों की अस्थियां यहाँ से प्राप्त हुई हैं। आगे देखते हैं बुर्ज होम। बुर्ज होम में है, इसकी खोज 1935 में डी टेरा पीटरसन तथा पीटरसन ने की थी। यहाँ के उपकरणों में ट्रैम पत्थरों पर बनी हुई कुल्हाड़ी, ट्रैम पत्थर की बनी हुई कुल्हाड़ी मिलती है। साथ ही बंसुली, खुरपी, छेनी, कुदाल, गदाशीर और बेधक ये भी मिलता है। और ये जो मेहरगढ़ वाला है, यहाँ से जो मैंने बताया था कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। यहाँ पर मकान के भी साक्ष्य मिलते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर भैंस पालने का भी साक्ष्य हमें मिलता है। तो यहाँ पर लिखा नहीं गया, आप इसको ऐड कर लीजिए। अगला देखते हैं बुर्ज होम के बारे में देख रहे थे तो यहाँ पर पत्थर के अलावा हड्डी के बने हुए उपकरण भी यहाँ से मिलते हैं। इसमें पालिश पालिशदार बेधकों की संख्या सब सर्वाधिक है। जानवरों की हड्डी तथा मिट्टी के बर्तन भी खुदाई में प्राप्त हुए हैं। जौ, गेहूं, मटर, मसूर आदि अनाजों के दाने भी मिले हैं। गड्ढे वाले अवशेष मिले, ये इम्पोर्टेंट है। शवाधान के जो उदाहरण मिलते हैं इससे पता चलता है कि मनुष्य के साथ साथ कुत्ते, पालतू कुत्ते को भी दफनाए जाने की प्रचलित प्रथा थी। इस प्रकार की प्रथा के साक्ष्य कहीं और नहीं प्राप्त होते हैं, सिर्फ एक ही जगह है जो हमें बुर्जहोम से प्राप्त होता है। अगला है गुफ कराल। गुफ कराल का अर्थ है कुम्हार की गुफा। तो यहाँ पर इसका मीनिंग भी ऐड कर लीजिए, या ऐड नहीं कर पाई मैं यहाँ पर। कुम्हार की गुफा, यहाँ पर इसकी खोज जो है 1981 में ए के शर्मा ने करवाई थी। यहाँ से सिलबट्टे, हड्डी की बनी सुइयां भी मिली हैं, जिससे सूचित होता है कि इस काल के लोग अनाज पीसने तथा वस्त्र सिलने की विधि जानते थे। यहाँ पर जो बर्तन मिले हैं, घड़े, कटोरे, थाली, तश्तरी आदि का उल्लेख यहाँ पर किया जा सकता है। इसका निर्माण चाक और हाथ दोनों से किया गया होगा। अब आता है कोल्डी हवा। कोल्डी हवा जो है वो उत्तर प्रदेश में है। नवपाषाण काल के साथ ताम्र तथा लोहकालीन संस्कृति के भी अवशेष यहाँ से प्राप्त होते हैं कि सिर्फ नवपाषाण काल के ही नहीं, यहाँ से ताम्र और लौह युग के भी साक्ष्य मिलते हैं। यहाँ से धान की खेती के प्राचीनतम साक्ष्य हमें मिलते हैं, जो कि सात हजार से छः हजार वर्ष पूर्व के हैं। अब आगे आता है महागढ़ा तथा पंचोर। यहाँ के उपकरणों में गोल समानांतर वाली पत्थर की कुल्हाड़ियों की अधिकता है। यहाँ से पशुओं का एक ए, मतलब गौशाला, गौशाला नहीं पशुशाला मिला है, जहाँ पर बीस से अधिक पशु रखे जाते थे। यानी कि पशुओं को रखने का एक स्थान मिला है महागढ़ा से। स्तंभ, यहीं से स्तंभ गाड़ने के गड्ढे मिले हैं, जिनसे लगता है कि इस काल के लोग लकड़ी के खंभों को जमीन में गाड़कर रहने के लिए गोलाकार झोपड़ियां बनाते थे। आगे हाथ से बनाए गए विभिन्न प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिलते हैं। यहाँ का एक विशिष्ट बर्तन है जिस पर रस्सी की छाप उस पर की गई है। अब अगला स्तर आता है चिरांद, जो कि बिहार के छपरा जिले में है। नवपाषाण काल के साथ यहाँ पर ताम्रपाषाण काल के भी साक्ष्य मिलते हैं। इससे इससे पहले हमने कोल्डी हवा में देखा था, जिसमें हमने देखा था नवपाषाण काल के साथ ताम्र और लौह पाषाण काल के, ओ सॉरी, युग के जो साक्ष्य मिलते हैं। तो यहाँ से सिर्फ नवपाषाण काल और ताम्रपाषाण काल के साक्ष्य प्राप्त होते हैं चिरांद से। यहाँ के उपकरणों में पालिशदार पत्थर की कुल्हाड़ी, सिलवट्टे, हथौड़े तथा हड्डी के सींग के बने हुए छैनी, बर्मा, बाण, कुदाल, सुई, चूड़ी आदि का भी उल्लेख हमें देखने को मिलता है। घड़े, कटोरे और टोंटी वाले बर्तन जो विशेषता है वो चिरांद से ही मिलते हैं। यहाँ के लोग अपने निवास के लिए बांस बल्ली की झोपड़ी का उपयोग किया करते होंगे। अब अगला आता है देवजली हेडिंग, ये मेघालय में स्थित है। यहाँ से तथा मेघालय से अन्य स्थलों से सरू, तरु एवं माइक, डोला और असम के ढलवे जगह से मकान बनाने के प्रयास किए जाने का संकेत हमें दिख देखने को मिलता है। यहाँ से झूम की खेती का प्राचीनतम प्रमाण भी मिलता है। यहीं से ढलवे जगह पर खेती प्रारंभ की गई होगी।
आगे देखते हैं, अब आते हैं दक्षिण की तरफ। तो ब्रह्मगिरी जो है, ब्रह्मगिरी जो है कर्नाटक में है। इस जगह पर उत्खनन 1947 में मार्टिमर व्हीलर ने की थी। यहाँ से तीन संस्कृत सांस्कृतिक चरण देखने को मिलते हैं, नवपाषाण काल, मध्यपाषाण काल और सात आंध्र सातवाहन के भी सांस्कृतिक चरण हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा रागी और कुल्थी की खेती के साक्ष्य भी देखने को मिलते हैं। कलश शवाधान के साथ साथ छोटे बच्चे को आवासीय स्थल में या उसके करीब दफनाए जाने की प्रथा यहीं से प्राप्त होती है। अब आता है उतनूर और पयमपल्ली। पयमपल्ली तमिलनाडु में है, उतनूर जो है आंध्र प्रदेश से। दोनों जगहों से कपड़े के निर्माण तथा कपड़े के उपयोग का प्रथम साक्ष्य प्राप्त हुआ है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कपड़े के निर्माण तथा उपयोग के साक्ष्य हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं, तो उतनूर और पयमपल्ली से। आगे आता है नागो नागार्जुन कोंडा, ये आंध्र प्रदेश में। गर्तावास के साक्ष्य एकमात्र जो हैं दक्षिण भारत में वो यहीं से मिलते हैं। इसके अलावा बुर्ज होम में हमने देखे थे कि गर्तावास के साक्ष्य दिखाई देते हैं बुर्ज होम और गुफकराल में। इसके अलावा नागा नागार्जुन कोंडा है जहाँ पर गर्तावास के साक्ष्य मिले हैं। इसके अलावा रागी और कुल्थी की खेती भी की जाती थी, इसके भी साक्ष्य मिले हैं। ब्रह्मगिरी का जो ये समकालीन था, यानी ब्रह्मगिरी जो साइट है उसी समय ये भी रहा होगा। छोटे बच्चे को आवासीय स्थल के करीब दफनाए जाने का साक्ष्य भी प्राप्त होता है। मालवाहक पशुओं के साक्ष्य जैसे कि घोड़ा, गधा, खच्चर आदि के भी साक्ष्य मिले हैं। अब लास्ट आता है कुंजुन, जो कि मध्य प्रदेश के सीधी जिला में सोन घाटी पर स्थित है। बड़े स्तर पर पत्थर के औजार यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। पत्थर को गर्म करने की व्यवस्था पाई गई, जिसके द्वारा फलक बनाने तथा रंग चढ़ाने की सहायता मिलती थी। तो स्टूडेंट, इस प्रकार से आज हमने नवपाषाण काल के बारे में पढ़ा, जिसमें देखा कि कृषि का विकास कैसे हुआ, कैसे शुरुआत हुई कृषि की, और जो पशुपालन का है उसका किस प्रकार से विकास होता है। साथ ही पॉलिशदार पत्थरों को भी देखा जो अन्य से इसको अलग बनाता है। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।